नमस्ते जी, वैदिक राष्ट्र में आपका स्वागत है। महात्मा मुंशीराम का दिल बदला, उन शिवदेवी के बारे में आज हम जानेंगे, उनके बारे में आज हम जानने का प्रयत्न करेंगे। महात्मा मुंशीराम, जिन्हें हम स्वामी श्रद्धानंद सरस्वती के नाम से जानते हैं। आज के इस लेख के लेखक हैं वैदिक विद्वान डॉक्टर अशोक आर्य गाजियाबाद से। इस तरह के अन्य वैदिक लेखों के लिए, प्रेरणादायक कहानियों के लिए, महापुरुषों के जीवन परिचय के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट अवश्य करें। आइए आगे बढ़ते हैं, विषय की ओर चलते हैं। महात्मा मुंशीराम, जिन्हें हम स्वामी श्रद्धानंद सरस्वती के नाम से भी जानते हैं, का विवाह शिवराज देवी से हुआ। शिवराज देवी एक अत्यंत धर्मपरायण और पतिभक्त महिला थी। प्रत्येक कदम पर पति को सुखी रखना चाहती थी, पति के सुख में ही अपना सुख समझती थी। यहाँ उनका नियम था कि पति ने जब तक भोजन नहीं किया तब तक वह भोजन ना करती थी। यदि कोई अवसर ऐसा आए जबकि पति किसी कारण मुंशीराम जी को भोजन ना कर पाते तो वह भोजन ही ना करती थी। एक ऐसी घटना घटी जिसने मुंशीराम का जीवन बदल दिया। पत्नी की ही भांति मुंशीराम जी स्वामी श्रद्धानंद जी भी पत्नी से अति स्नेह करते थे, किंतु रात्रि के भोजन में उन्हें देर हो जाती थी। कारण कोतवाल की बिगड़ेल संतान होना ही था। ऐसी संतान जिसका अपने तो कोई अस्तित्व था नहीं, कोतवाल की जी हुजूरी करने वाले जिससे घिरे रहते थे और जिसे गल मार्ग पर उसको उस समय उत्तम मार्ग समझा जाता था, ले जाने का यत्न करते रहते थे। ऐसी ही घटना घटी एक बार कि स्वामी जी अपनी आत्मकथा कल्याण के मार्ग का पथिक में उल्लेख करते हैं कि इस घटना ने उनके जीवन में भारी परिवर्तन कर दिया। उनका पूरा जीवन इस घटना के बाद बदल गया। स्वामी जी कल्याण मार्ग का पथिक में लिखते हैं कि बरेली आने पर मेरी धर्मपत्नी का यह नियम हुआ कि दिन का भोजन तो मेरे पीछे करती थी, परंतु जब रात कभी मुझे देर हो जाती और पिताजी भोजन कर चुकते तो मेरा और अपना भोजन ऊपर घर के ऊपर के कमरे में मंगा लेती और जब मैं लौटता तो उसी समय अंगीठी पर गर्म करके मुझे भोजन करा स्वयं पीछे भोजन करती। अर्थात जब तक वो नहीं आते तब तक उनका भोजन नहीं होता, पहले वो आते और उसके बाद वो फिर अंगीठी जलाकर भोजन गर्म करती हैं और उसके बाद स्वयं भोजन करती थी। एक रात मैं आठ बजे मकान में लौट रहा था तो गाड़ी दर्जी चौक पर दरवाजे पर छोड़ी और दरवाजे पर ही बरेली के बुजुर्ग रईस मुंशी जीवन सहाय का मकान था। उनके बड़े पुत्र मुंशी त्रिवेणी सहाय ने मुझे रोक लिया, गजक सामने रखी और जाम भर दिए। मैंने इनकार किया, बोले तुम्हारे लिए ही तो दो आयसा खिंचवाई हैं, यह जोहर है। त्रिवेणी सहाय जी के सबसे छोटे सब मेरे मित्र थे, मैं बड़े भाई के तुल्य समझता था उनको, ना तो आतशा का मतलब समझा था ना ही जोहर। एक गिलास पी गया, फिर गपबाजी शुरू हो गई और उनके मना करने पर भी मैं चार पांच गिलास चढ़ा गया।
ये कल्याण के मार्ग के पथिक में महात्मा मुंशीराम अर्थात स्वामी श्रद्धानंद स्वयं लिखते हैं कि जब वो रात को लौटे तो दरवाजे पर गाड़ी खड़ी की और जो है रईस मुंशी जी का मकान था वहाँ के बुजुर्ग, तो उनके सामने उनके जो वो आए बड़े पुत्र मुंशी त्रिवेणी, और उन्होंने रोका कि भाई आओ कुछ गजक सामने रखी और कुछ जोहर और त्रिवेणी का आज तुम्हारे लिए जो है हमने इंतजाम किया है, तो कि तुम्हारे लिए तो आताशा खिंचवाई है, इसलिए आ जाओ। और उनको ना तो अताशा का मतलब समझ आया और ना जोहर का मतलब समझ आया, पर गिलास पी गए। फिर गप शुरू हुई और मना करते रहे, लेकिन चार पांच गिलास चढ़ाई गए। असल में वह बड़ी नशीली शराब थी। उठते ही असल माजरा मालूम हुआ। दो मित्र साथ हुए, एक ने कहा कि चलो मुजरा कराएं। उस समय तक ना तो कभी वेश्या के मकान पर वो गए थे, ना ही कभी किसी वेश्या को अपने यहाँ बुलाकर बातचीत की थी। केवल महफिलों में नाच देखकर चला आता था। शराब ने इतना जोर किया कि पांव जमीन पर नहीं पड़ रहे थे। एक खूंटा खूंट मेरे हाथ में था, एक वेश्या के घर जा घुसे। कोतवाल साहब के पुत्र को देखकर सलाम करके वह खड़ी हो गई। घर की बड़ी नायिका को हुक्म दिया कि मुजरा सजाया जाए। उसकी नोची के पास कोई रुपया देने वाला बैठा था। उसके आने में देरी हुई, ना जाने मेरे मुंह से क्या निकला कि सारा घर कांपने लगा। नोची घबराई हुई आई और सलाम किया। तब मुझे किसी अन्य विचार ने आ घेरा। मुझे क्षमा करने के लिए हाथ बढ़ाया और मैं नापाक नापाक कहते हुए नीचे उतर आया। यह सब साथियों ने बतलाया। नीचे उतरते ही घर की ओर लौटा। बैठक में तकिए पर जा लेटा और बूट आगे करके दिए जो नौकर ने उतारे। उठकर ऊपर जाना चाहा, परंतु खड़ा नहीं हो सकता था। पुराने भृत्य बूटे पहाड़ी पाचक ने सहारा देकर ऊपर चढ़ा दिया। छत पर पहुंचते ही पुराने अभ्यास के अनुसार किवाड़ बंद किए बरामदे के पास पहुंचा ही था कि उल्टी आने लगी। उसी समय एक नाजुक छोटी उंगलियों वाला हाथ सिर पर पहुंच गया। मैंने उल्टी खुल के की। मैं अब शिवदेवी के हाथों में बालकवत था। कुल्ला करा, मेरा मुंह पहुंचकर ऊपर का अंग रखा जो खराब हो गया था, बैठे बैठे ही फेंक दिया। मुझे आश्रय देकर अंदर ले गई। वहां पलंग पर लेटाकर मुझ पर चादर डाल दी और साथ बैठकर माथा सिर दबाने लगी। उस समय का करुणा और शुद्ध प्रेम से भरा मुख कभी नहीं भूलेगा। मैंने अनुभव किया कि मानो मातृशक्ति की छत्र छाया के नीचे निश्चिंत लेट गया हूँ। पथराई हुई आंखें बंद हो गई। मैं गहरी नींद में सो गया। शायद रात में एक बजा था जब मेरी आंख खुली। वह चौदह वर्ष की बालिका पैर दबा रही थी। मैंने पानी मांगा। आश्रय देकर उठाने लगी, परंतु मैं स्वयं ही उठ खड़ा हुआ। गर्म दूध अंगीठी पर से उतारा और मिश्री डालकर मेरे मुंह को लगा दिया। दूध पीने पर होश आया। उस समय अंग्रेजी उपन्यास नोवेल्स मगज में से निकल गए और गुस्साई जी गोस्वामी तुलसीदास जी के खींचे दृश्य सामने आ गए। मैंने उठकर पास बैठाकर कहा कि देवी, तुम बराबर जागती रही, भोजन तक नहीं किया, भोजन कर लो।
उसने उत्तर दिया, उसके उत्तर ने व्याकुल कर दिया, परंतु उस व्याकुलता में भी आशा की झलक थी। शिवदेवी ने कहा कि आपके भोजन किए बिना मैं कैसे खाती, अब आप भोजन करने में क्या रुचि है। उस की समय की दशा का वर्णन लेखनी द्वारा नहीं हो सकता। मैंने अपनी गिरावट की दोनों कहानियां सुनाकर देवी से क्षमा प्रार्थना की, परंतु वहाँ उनकी माता का उपदेश काम आ रहा था। आप मेरे स्वामी हो, सब कुछ सुनाकर आप मुझे क्यों पाप चढ़ाते हो? मुझे तो यही शिक्षा मिली है कि मैं आपकी सेवा करूं। उस रात बिना भोजन किए दोनों सो गए और दूसरे दिन से मेरे जीवन का पूरा नया स्वरूप आरंभ हो गया, मेरा पूरा जीवन बदल हो गया। स्वामी श्रद्धानंद सरस्वती जी ने अपने जीवन के कटु सत्यों को अपनी आत्मकथा में अंकित किया है। इस आत्मकथा कल्याण के मार्ग का पथिक में अपने जीवन की कमियों को छुपाने का यत्न नहीं किया, सब सत्यों को खोलकर सामने रखा। इस कारण उनकी आत्मकथा तत्वों के आधार पर एक उत्तम आत्मकथा की श्रेणी में आती है। इस आत्मकथा के ही कुछ पन्ने उनकी पत्नी के संबंध में यहाँ दिए गए हैं। यह पन्ने स्वयं साक्षी दे रहे हैं कि स्वामी जी ने कभी भी अपनी कमियों को छुपाने का यत्न नहीं किया, बल्कि इन कमियों को लोगों के सामने रखते हुए प्रसन्नता अनुभव करते हैं। इससे स्वामी जी के आरंभिक जीवन पर खूब प्रकाश पड़ता है। जन जन को पता चलता है कि आत्मबल सुदृढ़ होने पर मानव अपने जीवन की बड़ी से बड़ी कमियों पर भी विजय पा सकता है। अर्थात उनका इतना समर्पण देखा, उनका इतना प्रेम देखा उन्होंने जब कि रात को एक बज गई है, वो जो है नशे में आए हैं, उसके बावजूद उनको उल्टियाँ करवाई, उनको सहारा दिया, फिर जब तक वो उठे नहीं तब तक उनके सर पैर दबाए और उसके बाद जब वो उठ गए तो उनको दूध पिलाया और फिर कहा कि अब कोई भोजन करने की इच्छा नहीं रह गई है और आपके बिना भोजन किए भोजन कैसे कर सकती हूँ मैं। एक उनकी उम्र उस वक्त चौदह वर्ष थी। तो उनको जब इस प्रकार उन्होंने देखा स्वामी श्रद्धानंद ने, जो उस वक्त महात्मा जो है स्वामी श्रद्धानंद उस वक्त मुंशी राम जी जो थे, उन्होंने उस परिस्थिति को देखा और उसका वर्णन अपनी आत्मकथा में किया कल्याण के मार्ग के पथिक में, और स्पष्ट आत्म लिखा। और यह बहुत बड़ी बात है क्योंकि इस तरह से साफ-साफ शब्दों में लिखना अपनी कमियों को ना सिर्फ साफ संदेश देता है, बल्कि एक बात की ओर प्रेरणा देता है कि व्यक्ति का जब आत्मबल दृढ़ होता है तो वह बड़ी से बड़ी कमी पर भी अपनी विजय प्राप्त कर सकता है, वो बड़े से बड़े लक्ष्य को प्राप्त कर सकता है, बड़ा से बड़ा कार्य कर सकता है। इसी के साथ इस तरह के अन्य प्रेरणादायक जीवन प्रसंगों के लिए, वैदिक भजनों के लिए, वैदिक लेखों के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को दबा दें, अपने कीमती सुझाव कमेंट अवश्य करें। धन्यवाद।